Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, बहुत सारे लोग अल्कोहल पीते हैं, बहुत सारे लोग एलोपैथिक मेडिसिन रेगुलर खाते हैं, जैसे कि बीपी या शुगर के पेशेंट होते हैं वो एलोपैथिक मेडिसिन रेगुलर खाते हैं। और बहुत सारे लोग जो है वो ऐसी चीज़ें खाते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव रहती है। ऐसी चीज़ों में, अल्कोहल में और साथ ही साथ एलोपैथिक मेडिसिन्स में बहुत सारे टॉक्सिन्स रहते हैं जो हमारे शरीर में जाते हैं। और टॉक्सिन को निकालने के लिए आपको डिटॉक्सिफिकेशन की ज़रूरत होगी। खासकर बहुत सारे ऐसे मेटल्स जो शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है, जैसे कि लेड या यूरिया, क्रिएटिनिन जो बढ़ जाता है तो शरीर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। और ख़ासकर अगर शरीर में किसी तरह का इन्फ्लामेशन है उसके कारण आपके शरीर में टॉक्सिन्स बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो डिटॉक्सिफिकेशन के लिए आपको डिटॉक्सिफिकेशन ड्रॉप यूज़ करना चाहिए होम्योपैथी का। ये ADEL 66 नंबर ड्रॉप है, डिटॉक्सिफिकेशन ड्रॉप, जिसको यूज़ करने से आपके शरीर में जितने भी टॉक्सिन हैं वो निकल जाएंगे, जिससे आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो बहुत सालों से हैं वो ठीक हो जाएंगी। खासकर स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स या कफ या एलर्जिक रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ये प्रॉब्लम्स बहुत सालों से रहती हैं और ऑटोइम्यून डिसीज़ेस, ये सब समस्याओं में इस ड्रॉप का उपयोग बहुत ही अच्छा है। और मैं काफ़ी महीनों से ये दवा अपने पेशेंट्स को दे रहा हूँ, रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं इसी ड्रॉप के बारे में आपको जानकारी दूंगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ। और साथ ही साथ अगर आपने सब्सक्राइब करके रखा हुआ है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं मेरे ईमेल आईडी पर kirtivikramsinghparihar@gmail.com पर। आप अपना नाम लिखें, अपनी प्रॉब्लम या होम्योपैथिक रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो लिखें। साथ में एक स्क्रीनशॉट इसी वीडियो का ज़रूर डालें कि मुझे पता चल सके कि आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो ADEL 66 Drop ये हेल्प करता है आपके शरीर से टॉक्सिन्स को निकालने में, चाहे वो एक्सटर्नल टॉक्सिन्स हो या इंटरनल टॉक्सिन्स हो। एक्सटर्नल टॉक्सिन्स जो आप खाते हैं सीधा डायरेक्टली उसमें ऐसी चीज़ें होती हैं जो शरीर को हानि पहुंचाती है, और इंटरनल टॉक्सिन्स जो आपके शरीर में बनती है, जैसे कि यूरिया। किसी किसी को आपने सुना होगा कि यूरिक एसिड काफ़ी बढ़ गया है तो उन्हें दर्द की प्रॉब्लम हो रही है।
तो ऐसे टॉक्सिन्स को निकालने के लिए ये बहुत ही इफ़ेक्टिव ड्रॉप है। तो ADEL 66 Drop के बारे में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। सबसे पहले ये बताऊंगा इसके अंदर कौन-कौन सी मेडिसिन्स हैं और वो क्या करेंगी, कैसे असर करेंगी। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि आपको किन-किन समस्याओं में ये दवा लेनी चाहिए और किन समस्याओं को ये ठीक करेगी और साथ ही साथ किन समस्याओं से ये बचाएगी। उसके बाद मैं आपको इसकी प्राइस बताऊंगा, कहाँ पर ये मिलेगी और सबसे लास्ट में मैं अपना ओपिनियन दूंगा। तो चलिए सबसे पहले Homeopathic Medicine के बारे में जानते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी Homeopathic Medicine मिली हुई हैं। सबसे पहले इसमें जो सबसे इफ़ेक्टिव दवा है वो है इचिनेशिया। दोस्तों इचिनेशिया जो है वो इन्फ्लामेशन मतलब सूजन को कम करती है, चाहे वो क्रॉनिक इन्फ्लामेशन हो चाहे वो एक्यूट इन्फ्लामेशन हो। साथ ही साथ जो इन्फ्लामेशन के होने के कारण जो टॉक्सिन्स निकलते हैं उसे ये ख़त्म करती है और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव Blood Purifier है और इसको लेने से आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी होती है और ऑटोइम्यून डिसीजेस के लिए भी ये बहुत ही Effective Medicine है। तो इचिनेशिया इसमें डली हुई है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें हाइड्रस्टिस है। दोस्तों हाइड्रस्टिस भी लगभग यही काम करती है, लेकिन इसके साथ-साथ ये पेट में भी असर करती है। साथ ही साथ एज अ Blood Purifier भी यूज़ की जाती है और इसे लेने से आपको गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होती। और साथ ही साथ ये chronic inflammatory diseases, allergic conditions में बहुत अच्छा काम करती है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस या निमोनिया में अर्जेंटम नाइट्रिकम भी दवा डली हुई है और ये दवा इन्फ्लामेशन को कम करती है और टॉक्सिन्स को निकालने के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। खासकर जो मेटल्स होते हैं जैसे कि लेड या कोई और मेटल्स अगर आपके शरीर में हैं और हानिकारक मेटल्स। दोस्तों इसमें ब्रायोनिया भी डली हुई है। ब्रायोनिया आप जानते ही हैं दर्द को कम करती है, इन्फ्लामेशन को कम करती है, सर्दी, क्रॉनिक, अ, ब्रोंकाइटिस जैसी प्रॉब्लम्स में बहुत अच्छी मेडिसिन है। पिंपल्स के लिए ये बहुत ही अच्छी, अ, दवा है और साथ ही साथ ये इन्फ्लामेशन और मेटाबॉलिज्म के कारण होने वाली जो एक्स्ट्रा, अ, टॉक्सिन्स हैं उन्हें निकालने के लिए ये बहुत ही अच्छी। दोस्तों इसमें गैलीनियम नाम की होम्योपैथिक दवा है जो कि पेशाब के थ्रू आपके टॉक्सिन्स को निकालती है और बहुत जो हैवी टॉक्सिन्स है उसे ये बहुत ही अच्छी तरीके से निकालती है। और लास्ट में इसमें ग्लैकोमा है। ग्लैकोमा भी हैवी मेटल्स को निकालने में बहुत इफ़ेक्टिव है और साथ में यूरिया क्रिएटिनिन को भी कम करने के लिए बहुत ही Effective Medicine है। तो ये था इसका कॉम्बिनेशन। अब चलते हैं कि आप कौन-कौन सी बीमारी में इसका उपयोग कर सकते हैं और कैसे आप इसका उपयोग करें। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम है, स्किन डिसीजेस की समस्या है, एक्जिमा है, क्रॉनिक डर्मेटाइटिस है, एक्टॉपिक डर्मेटाइटिस है, इन सब बीमारियों के लिए, सोराइसिस जैसी बीमारियों के लिए जो बहुत लंबे समय से आपको है और स्किन डिसीज़ की समस्या है, तो ये दवा बहुत अच्छी है। बहुत पुराने चर्म रोग के लिए ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और मैं अपने क्लिनिक में काफ़ी ज़्यादा इसे उपयोग में ला रहा हूँ अभी और बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देती है। इसके साथ आप कुछ और दवा दीजिए जो उसके सिम्टम्स को मैच करे, जो आपकी समस्या के सिम्टम्स को मैच करे और साथ में इसको as a complementary medicine use करें, as a blood purifier use करें तो स्किन डिसीज़ बहुत जल्दी ठीक होती है। इसके अलावा अगर किसी को क्रॉनिक एलर्जी की कंडीशन है, जैसे कि क्रॉनिक साइनोसाइटिस है, एलर्जिक साइनोसाइटिस है, एलर्जिक राइनाइटिस है या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस है या क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है, तब भी ये दवा बहुत अच्छी है। फिर से बोलूँगा कि सिम्टोमेटिक मेडिसिन ज़रूर दीजिए, जैसे कि राइनाइटिस में काली थर्टी, एलियम सेपा थर्टी, नेमा कॉम्बिनेशन, ये सब ज़रूर दीजिए। लेकिन साथ में आपको अगर रिजल्ट्स कम मिलते हैं, सपोर्टिव मेडिसिन जैसा आप इस दवा का उपयोग करें और बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स मिलते हैं। ये क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी डिसीज़ेस में भी बहुत अच्छी दवा है। जैसे कि किसी को बहुत पुराना कफ है, ठीक नहीं हो रहा है कफ और पता भी नहीं चल रहा है, एलर्जी के कारण भी नहीं है, ऐसा समझ में नहीं आ रहा है, ठीक नहीं हो रहा है, तो कफ की दवा के साथ साथ जैसे कि जस्टिशिया और जैसे कि ड्रोसेरा, उनके साथ आप ये दवा भी देंगे तो बहुत जल्दी आपको रिज़ल्ट्स मिलेंगे। या किसी को एलर्जी की प्रॉब्लम है और उसे बार-बार इन्फेक्शन होता रहता है, बच्चों को एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, बच्चों को बार-बार सर्दी खांसी जैसी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं, तब भी इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। मैंने कुछ आर ए फैक्टर वाले पेशेंट्स को भी ये दवा रिकमेंड की थी आर एलेवन के साथ, उन्हें भी बहुत फ़ायदा हुआ। जब उन्हें आर एलेवन उतना अच्छा असर नहीं की तो मैंने एक दवा और ये रिकमेंड की और उन्होंने ये मेडिसिन ली तो बहुत बढ़िया फ़ायदा हुआ। और लास्ट में अगर आपको फोड़े फुंसी होते रहते हैं, खासकर बाल तोड़ की प्रॉब्लम बार-बार होती है, तो ये दवा आपके लिए बहुत अच्छी है। कैसे इसका उपयोग करें? अगर आप बड़े हैं, आप यंग हैं, तो सबसे पहले एक चौथाई कप पानी लें, ADEL 66 Drop लें, उस एक चौथाई कप पानी में लगभग 20 बूंद इसको डालें। खाली पेट लेंगे तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। 20 बूंद डालने के बाद उसे पी लीजिए, सुबह एक बार, दोपहर में एक बार और शाम को एक बार। खाली पेट पीजिए। अगर आप खाना खा लिए हैं तो एक से डेढ़ घंटे बाद ये दवा ज़रूर लीजिए। सुबह, दोपहर और शाम को ये मेडिसिन बहुत फ़ायदा करती है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये दवा है। और हाँ, एक चीज़ बताना भूल ही गया कि अगर आप अल्कोहल पीते हैं या आप आ, कोई मेडिसिन खाते हैं तो आपको अच्छा नहीं लगता, उस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं, लंबे समय तक आपको वो दवा खानी, जैसे कि अगर आप बीपी की मेडिसिन खाते हैं या शुगर की मेडिसिन खाते हैं तो ये दवा आपके लिए ही है। इसे आप दिन में दो बार सुबह शाम लीजिए, बीस बूंद एक चौथाई कप पानी के साथ। इससे जो है वो टॉक्सिन्स अच्छे से निकलते रहेंगे और आपको अच्छा लगेगा और बहुत सारी बीमारियों से आप बचेंगे। तो ये तो बताना मैं भूल ही गया था। चलिए अब आप जान गए हैं बच्चे कैसे लें। एक चौथाई कप पानी में पाँच से दस बूंद सुबह और शाम को। बच्चों में मोस्टली अगर बार बार सर्दी होती है या बार बार उन्हें फोड़े फुंसी होते हैं तब ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। तो आपको समझ में आ गया कि ये दवा कितनी इफ़ेक्टिव है और कैसे आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब जानते हैं ये आपको कहाँ पर मिलेगी। तो ये आपको होम्योपैथिक शॉप में मिलेगी, ऑनलाइन भी मिल सकती है, one M G dot com, health mug dot com या फ्लिपकार्ट जैसी वेबसाइट्स में आपको आसानी से मिलेगी और मेडिसिन मॉल डॉट कॉम जैसी वेबसाइट्स में भी आपको आसानी से ये मिल जाएगी और होम्योपैथिक शॉप में भी आसानी से ये मिल जाएगी। ये जर्मनी की दवा है, इसीलिए थोड़ी महंगी है दोस्तों। ये टू सेवेंटी रुपीज़ की अभी फ़िलहाल इसकी प्राइस है। हो सकता है कि जैसे जैसे डॉलर बढ़े वैसे वैसे इसकी प्राइस भी बढ़े। तो मैं ये नहीं बोल सकता कि अगले महीने या छः महीने बाद इसकी कितनी प्राइस रहेगी, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए दो सौ सत्तर रुपये की ये German ADEL 66 detoxifier drop है। बहुत ही बढ़िया दवा है, इसका उपयोग आप करें अगर आप जो मैंने समस्या बताई उनसे ग्रसित हैं और आपको आराम नहीं लग रहा है तो ये दवा ज़रूर लेके एक बार देखें। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much. Bye.